हेलो एवरिवान सो जैसे कि हम लोगोंने लास्ट लेक्चर में कवर किया है टोपिक छो था ओरिजीन ओफ लाइफ ओन दे अर्थ रहा है सो अर्थ पे किस तरहा से लाइफ है ओरिजनेट हुई इट मेंस स्टाट हुई अबर सेइकंड लास्ट थ्योरी जो कि थी ओपेरिन हेलडन थियोरी जी ज़िसको मोडन थयोरी भी बोला जा रहा तो इसको मोडन थोरी हमने क्यों कहा था Because in that theory ओपेरिन हेलडन गेव the idea about the chemical evolution कि जब cells है life है जो कि अर्थ पे start हुई before that एक chemical evolution है वो हुआ होना चाहिए and then only when all kind of chemicals were there then and then only a cell a new cell can form तो जो cell बनने के लिए जो भी चीज़े चाहिए थी उनका पहली evolution होना चाहिए then only cell will come तो इस तरह से हमें direction मिली थी उस time पे भी सब scientist को एक direction मिली थी कि किस दिशा में वो आगे अपना research है वो start करे and ultimately they came to the conclusion so that is what chemical evolution we are going to study in today's lecture जिसको chemical evolution को chemo jenny भी बोलते हैं तो उसके भी different stages है तो वो हम देखते हैं पहले कि किस तरह से chemical evolution हुआ था अर्थ पे और किस तरह से stages है वो different different देखने को मिले थे okay जिसमें सबसे पहला है जो हम study करेंगे वो है formation of earth तो यानि अर्थ पे कौन से chemical का सबसे पहले evolution हुआ यानि chemical के हम संदर्भ में अगर बात करें तो क्या चीज़े पहले आई कौन से molecules से वो बने ठीक है तो वह देखते हैं पहले so earlier situation on earth include high temperature volcanic eruption lightning reducing environment etc तो शुरू में क्या हुआ था chemical evolution जब हुआ तब तो शुरू में obviously earth जो थी वो sun से अभी just अलग हुई थी तो उसका temperature है वो बहुत ही high था right so that is why सबसे पहले earth पे क्या था high temperature था then comes up volcanic eruption obviously high temperature था तो volcanic eruptions भी बहुत बार हुए बार बार हुए right तो ये भी चीज़े थी शुरू में lightning thunderstorm भी बहुत आए तो lightning भी बहुत हुई then reducing environment because इतने सारे as such gases नहीं थे gaseous forms नहीं थे different different तो कुछ भी atmosphere में actually में कुछ था नहीं right उस टाम पे शुरू की बात करें अर्लियर टाइम के बात करें जब अर्थ बनी थी so reducing environment था it is proven scientifically that earth form from the sun around 5,000 million years back तो यह different different fossils के थुरू यह scientifically proven है कि earth का formation किस में से हुआ एक तो sun में से हुआ और कब so around 5,000 million years पहले earth है वो sun से अलग हुई it means earth का formation हुआ from the sun right earth separated from the sun as a part of it and later it gives away from the sun और ultimately क्या हुआ वो उसको दूर बेच दिया गया यानि earth है जैसे ही sun से अलग हुई तो वो दूर चली गई तो जैसे ही earth है वो sun से दूर जाती गई उस तरह से उसका temperature है वो भी दिरे-दिरे कुलडाउन होता गया क्योंकि जैसे वो sun से नस्दिक है तो विससी sun के temperature की वज़े से earth का temperature भी हाई ही था देन दिरे-दिरे करके जिस तरह से earth है वो ठंडी होती गई दिरे-दिरे atmosphere बनता गया दिरे-दिरे मोलेक्यूल के थ्री स्टेजिस होते हैं थ्री फोर्मस केन भी पॉसिबल एक तो होता है लिक्विड फोर्म देन कमस लिक्विड फोर्म और गैशियस फोर्म ठीक है बड़ जब अर्थ इतनी ज्यादा अगर गरम है तो वी के अंडेस्टैंड कि कोई भी लिक्विड फोर्म में कोई भी मोलेक्यूस से सबस्टेंसिस वहां पर नहीं रह सकते क्योंकि हाई टेम्परेचर है तो बिस यह सारे जो भी केमिकल फोर्म में होंगे वह किसमें कंवठ हो गई होंगे गैशियस फोर्म में ठीक है सो वेन अर्थ सेपरेटेट फ्रों दे सन एक देट टाइम इट वोज अवेरी होट प्लेनेट विथ मैंनी गैशिस सो बिस यह अर्थ है वह गरम ही थी उस टाइम पर बलग हुई थी संसे तो जैसे कि मैंने कहा कि जो भी चीजे प्रेजन थी अर्थ पर जो भी फोर्म प्रे उस टाइम पर अर्थ पे तो गैश्यस फों में पाए जा रहे था किूकि टेम्परेचर हाई था ओकी नेक्स टे बेन जबी भी यह टेंपरेचर की हम बात करें तो हमें यह एक आइडिया नहीं होता है कि कितना टेंपरेचर था ठीक है अर्थ पे so the temperature was around 5000 to 6000 degree celsius so high temperature मतलब किता तो चैसी कि आप लोग को पता ही है कि 100 degree celsius पे कोई भी अगर पानी भी है तो वो उबल जाता है so it is a boiling temperature 100 degree celsius is so there where temperature was around 5000 degree celsius to 6000 degree celsius इतनी earth है वो ज्यादा गरम थी so when earth was mood far from the sun it become colder तो जैसे ही अभी earth है वो sun से दूर जाती गई तो अभी सी वो ठंडी होती गई यहनि वहांका temperature है वो cool down होता गया ठीक है और दिरे दिरे करके फिर यह gaseous form है वो आपस में मिलके कुछ नए मोले कि उस बनाने लगे then कुछ gaseous form से वो ठंडे होके फिर water में भी convert हुए तो इस तरह से H2O भी बना बारिश भी आई वो हम देखेंगे इसी chemical evolution में अभी जस बतारी हो आपको तो इस तरह से जैसे cool down होती गई earth तो दिरे दिरे नए नए chemicals है उसके formation से वो देखने को मिले है उनके real state है वो देखने को मिले कि वो किस form में पाए जाते हैं now many heavy metals like iron, nickel, calcium, etc. resides in the center of earth तो जैसे कि मैंने बताए क्या सारे जो भी metals थे फिर वो जैसे earth ठंडी हुई तो उन्होंने अपनी अपनी प्लेस है वो ले ली earth पे तो कुछ जो heavy metals थी तो बिस थी वो सिधा ही नीचे earth पे गिर गए due to their heavy nature तो वो earth के center में पाए गए then light metals and gaseous like helium, hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon, etc. took their place in the environment तो जो भी gaseous molecules थे या तो जो भी light weight थे वो सारे metals gaseous molecules वो सब कहां पे रह गए environment में रह गए तो जो सब पहले एक साथ gaseous form में environment में ही थे उन में से अब जिस तरह से कुछ है वो अब ही again convert होके metal बन गए तो जो अर्थ पे आ गए खुछ light weight थे तो वो gaseous form में ही रहे environment में दिस तरह से ना अब metals c जो की solid form में थी वो अर्थ के center में आ गई clear next तो इस तरह से क्या हुआ initially earth have many atoms which are essential to form the life जैसे की example है carbon hydrogen oxygen and nitrogen तो इस तरह से शुरू में अर्थ पे वो सारे atoms present थे भले वो कोई भी form में हो बड़ प्रेजंट थे जो की life शुरू करने के लिए important है so as you all know जिसे कि अगर हम कोई भी biomolecules की बात करें तो उसके core में उसके center में यही molecules पाए जाते है ना backbone जिसको हम बोलते carbon hydrogen oxygen nitrogen obviously there are many more molecules core right कि अगर यह नहीं है तो बाकी का वैसे भी काम नहीं है तो इस तरह से जो main main atoms से वो सारे उस time पे earth पे दिरे दिरे करके अपने अपने form में आने लगे वहाँ पे present थे तो इसलिए life start हो सकती थे living beings are formed from this only तो जैसे कि मैंने बता है कि living beings जो भी बने जो भी वहाँ पे life start हुई वह इसी की वज़े से हुई क्योंकि यह सारे atoms वहाँ पे present थे तो इस तरह से different biomolecules बने and ultimately cell बना chemical changes which was occur to form a life on earth are called chemical evolution तो जो भी chemical changes हुए life को form करने के लिए earth पे उसी को हम क्या बोलते है chemical evolution right the changes in the chemical nature of the molecules so that is called chemical evolution अब second चीज़ जो की earth पे बनी in the chemical evolution वो है formation of water, ammonia and methane तो पहला step हमने जो बात की वो हमने earth related बात की किस तरह से पहले तो earth है वो sun से अलग हुई और धीरे-धीरे करके वो cool down होती गई तो इसी वज़े से कुछ metals जो heavy थी उसने solid form में center में अपना place है वो ले लिया कुछ है वो gaseous foam में रह गए ठीक है तो इस तरह से शुरू में earth पे कुछ एक environment बना बना start हुआ weekend से then now अब different molecules से वो आपस में मिलके कुछ बड़े molecules से वो बनाने लगे so that is how water ammonia and methane उसका formation हुआ तो वो देखते हैं किस तरह से हुआ हो का उनका formation so out of all essential elements hydrogen was maximum तो जो हमने essential elements की बात की थी carbon hydrogen oxygen and nitrogen उसमें hydrogen था वो सबसे ज्यादा था and दूसरी चीज़ थी it was a highly reactive gaseous molecule hydrogen तो इसे लिए क्या हो गया due to high temperature hydrogen reacted with oxygen to form water and no free oxygen was left which made the atmosphere reducing so now hydrogen hydrogen was the highest and highly reactive so that it will not be the same molecule and it will be the same as someone with a bond so hydrogen has made different molecules with different molecules and hydrogen is also made new molecules so this is how it started to become new molecules which is the first one was started because of the high temperature hydrogen was the same as hydrogen and oxygen so hydrogen and oxygen they created H2O and another thing is that no one was free oxygen at this time because all the oxygen was the same as hydrogen and bond बना लिया तो उसकी वज़ा से क्या हो गया एट्मोस्फियर है वो रिड्यूसिंग हो गया ठीक है सो यह इस दो केमिकल रेक्शन वन हाफ ओर टू प्लास एस्टू किस एस्टू ओ सो ओक्सीजन एंड हाइड्रोजन ने मिलके एस्टू ओ यानि वाटर मॉलेक्यूल बना दिया बट अभी भी यह वाटर मॉलेक्यूस तो बना बट वो वाटर स्टेट में नहीं था liquid state में नहीं था वो था तो gaseous state में ही क्योंकि अभी भी अर्थ का temperature इतना cool down नहीं हुआ था कि कोई भी molecule से वो liquid form में रह पाई ठीक है तो gaseous form में ही रहे यानि steam के form में ही रहा पानी है वो बट ये आपस में जूड के कुछ नहीं चीज़े बनाने लगे भले गेस्ट्र स्टेट में एक दूसरी के साथ जूड रहे यानि oxygen है hydrogen है वो बट अभी कुछ नहीं चीज़े बढने लगी जैसे कि H2O नहीं था oxygen भी अलग था hydrogen भी अलग था पहले तो H2O करके कुछ था ही नहीं एट्मोस्फियर में बट जब भी यह highly reactive hydrogen है वो oxygen के साथ बाइंड किया तो उसने H2O बना दिया यानि water बना दिया पले वो water स्टेट में नहीं था liquid स्टेट में नहीं था गेस्ट्र स्टेट में था बट अब क्या हुआ यह steam बढ गी तो यानि जैसे कि इसके साथ की hydrogen ने so hydrogen binds with nitrogen and forms ammonia तो now second thing किया hydrogen है वो bind किया nitrogen के साथ so N2 plus 3H2 gives 2 NH3 so NH3 means ammonia तो इस तरह से ammonia भी बन गया hydrogen के साथ bind करके nitrogen ने मिलके ammonia बना दिया hence water and ammonia were probably the first inorganic compounds formed on the earth तो यानि यह माना जाता है कि water and ammonia सबसे पहले बने inorganic compounds में से चो कि earth पे बनने वाले पहले compounds से inorganic ठीक है क्योंकि इधर carbon की बात नहीं हो रही है now अब अगर हम organic चीज़े यह तो दूसरे compound सी बात करें then comes the carbon in the picture right so when hydrogen binds with the carbon it can form a methane तो अगर hydrogen carbon के साथ bind करता है तो methane बना सकता है so carbon plus 2S2 gives CH4 it means methane तो इस तरह से hydrogen ने carbon के साथ मिलके अभी methane को भी बना दिया ठीक है then जैसे ही carbon बढ़ते गए वैसे methane के बाद ethane प्रोपेन तो likewise यह सारे फिर molecules बनने लगे इधर हम शुरू में क्या बना उसकी बात करेंगे otherwise as you all know कि lex of molecules है lex of compounds है तो उन सब के बारे में हम evolution में नहीं देखेंगे शुरू कैसे हुआ वो देख रहे है ठीक है तो पहले inorganic चीज़े बनी ammonia and water और हम organic में बात कर सकते हैं जैसे की methane क्योंकि carbon present है so methane was the first organic compound the first inorganic and first organic compound in the chemical evolution you have to remember for the mcqs right now as the earth cooled down the water vapor fell as rain तो अभी जैसे ही मैंने बात की थी आप लोगों को कि H2O जैसे एक बना molecule तो अभी H2O था तो उस टाइम पर अर्थ गरम थी temperature high था तो वो था तो फैपर के foam में steam ही थी but क्या हो गया बाद में जैसे earth cool down होई तो इस फैपर का conversion हो गया liquid में और वो किस foam में अर्थ पे गीरा पारिश के foam में रहे इन के foam ठीके to fill all the depressions and form primitive oceans यानि जो भी pits थे बड़े बड़े अर्थ पे तो उन सब में यह पानी भर गया क्योंकि अर्थ पे जैसे ही यह पारिश के foam में वेपर है वो गीरी तो यह सारे जो बड़े बड़े pits से वो सारे भर गये पानी से जिसको हम बोलते हैं primitive form of oceans यानि अभी oceans है वो बनना शुरू हो गया क्योंकि अभी cool down हो गई अर्थ तो अभी liquid state भी possible था अर्थ पे ठीके तो इस सरा से नाव अब different different resources है वो बनने लगे बारिश होने लगी फिर oceans बन गए छोटे छोटे फिर river से उसमें से start होने लग और कुछ और चीज़े भी बनने लगी so during this molecules continue to react with each other and formed various simple and complex organic compounds तो इस सरा सा भी सारे molecules जैसे की मैं आपको बता है एक दूसरे के साथ आपस में और दूसरे molecules के साथ भी आपस में जुड़के bind करके कुछ नहीने compounds हो बनाना लगे तो अगर दो तीन molecules जूड़ते हैं तो we know कि simple compounds बन रहे बहुत सारे एक साथ mix up होके कुछ नहीन चीज़े बना रहे then we can call it complex organic compounds तो इस तरह से different different formation है वो बनना start होगे Now the water of oceans become a rich mixture of macromolecules और complex organic compounds Held and cold it hot dilute soup और prebiotic soup तो अब क्या हो गया बारिश की वज़े से यह सारे जो भी molecules थे compounds थे वो वोटर में mix के oceans में गए सब के सब ठीक है तो जैसे कि आपको पता भी है हम acid rain की बात करते हैं तो यह acid rain मतलब क्या यानि जब भी बारिश होती है तो atmosphere में जो acid compound present होते हैं वो उस water में mix होके अर्थ पे गिरते हैं उसी को हम बोलते हैं acid rain ठीक है तो same way यह जो भी molecules थे जोकि atmosphere में present थे different compounds जोकि gaseous foam में atmosphere में present थे वो बारिश तोने के साथ उसमें mix होके अर्थ पे गिरे और अर्थ पे कहां गि oceans तो इसका मतलब अभी oceans में बहुत सारे different compounds है वो present है उस time पे, macromolecules भी थे, simple complex compounds भी थे, micromolecules भी थे, सबके सब अभी oceans में पाए जाते थे, तो इसका मतलब अभी ocean है वो compound rich हो गया, उसमें सारे mixture है वो पाए गया, इसलिए हेल्दन जो की scientist है, उन्होंने क्या कहा इसको hot dilute soup जैसे कि soup में हम बहुत सारे ingredients डालते है, liquid form में होता है, वैसा ही ocean भी अभी एक तरह का soup बन गया, उसमें बहुत सारे ingredients से वो आ गए, ठीक है, तो ये बात की हमने formation of water, ammonia and methane, जो की earth पे शुरू में बने, so first inorganic compounds were water and ammonia, and the first organic compound was methane, yes methane, and then comes the rest of the molecules, So, इसी तरह से अभी complex compounds भी बनना start हो गए, so now let's discuss the formation of micromolecules, then we'll discuss the macromolecules, okay, so सबसे पहले देखते हैं, micromolecules है, वो किस तरह से बने, तो अभी the first step of molecular evolution is evolution of micromolecules, अभी chemical evolution में ही ओबिस दी, molecular evolution भी हुआ, Molecules बनना start हुए, तो पहले छोटे-छोटे formations हुए, यानि जिसको हम micromolecules बोलते हैं, ठीके, तो वो बनना पहले start हो गए, जिसमें अगर हम बात करें examples की, तो वो कौन से थे micromolecules, तो वो थे amino acids, then fatty acids, then monosaccharides, then purines and pyrimidines, then adenosine monophosphate, जिसको हम AMP बोलते हैं, then ADP, it means adenosine diphosphate, etc., are found as a mixture in the water of ocean, तो यह सारे mixture के form में कहां पहे, और ocean में पाए गए, क्यों, क्योंकि यह वोटर के साथ ही, एटमोसफियर में से अर्थ पहाए थे, तो यह सारे water में ही पाए गए, ocean में ही सबसे पहले पाए गए, ठीके, तो अभी यह सारे micromolecules है, तो अभी आपको पता ही है, कि यह micromolecules आपस में एक साथ जूड़के, बहुत बड़े molecules बनाते हैं, जिसको हम बोलते है, macromolecules, तो जैसे कि amino acid है, तो अभी सिव एक दूसर के साथ मिलके क्या बनाते हैं, proteins, same way, फिर different अगर हम lipids की बात करें, तो fatty acids and glycerol, यह मिलके क्या बनाते हैं, different form of lipids बनाते हैं, फिर monosaccharides, तो यह monosaccharides भी आपस में मिलके क्या बनाते हैं, polysaccharides, अगर 2 मिलेंगे तो dysaccharides, और more than 2, then it will form a polysaccharides, फिर है, purines and pyrimidines, तो यह क्या है, nucleotides, nitrogen base, तो यह purines and pyrimidines, अभी यह nitrogen bases भी बन गए तो भी, फिर nucleic acid का evolution भी start हो सकता है, क्योंकि उसकी basic requirements से भी बन गई है, same way, adenosine monophosphate, फिर दो अगर phosphate मिल गए तो dysphosphate, तिस तरह से different different form of micromolecules है, वो बन गए थे, ठीके, तो अभी आपस में जूड़के क्या बनाएंगे, macromolecules, so then comes the formation of macromolecules, तो यह molecular evolution का first step था micromolecules बनना, तो अभी यह second step क्या होगा, macromolecules, so we can say, next step of molecular evolution was evolution of macromolecules, ठीके, so many macromolecules were bond with each other and formed macromolecules, तो यह micromolecules है, आपस में bond बना के, आपस में bind करके, उन्होंने क्या बना दिया, macromolecules को बना दिया, जैसे कि example है, वो मैंने अभी आपको बता दिया, they are lipid, proteins, polysaccharides, nucleic acid, it means DNA and RNA, etc. तो अभी, macromolecules के साथ, macromolecules भी बन गई साथ-साथ में, ठीके, इस सरा से molecular evolution भी हुआ, chemical evolution में, तो अब हमने बात की, macromolecules में, स्पेसिफिकली, nucleic acid की, so as you all know, this is the only genetic material, nucleic acid, चोकि, next generation में, characteristics को पास करने के लिए, important चीज़े हैं, यानि, cell बनने के लिए, important चीज़े हैं, वीकेंड से, क्योंकि, ये, आगे की generation में, जाने वाली कोई चीज़े आएगी, तो ही, नई जनरेशन से वो बनेंगी, otherwise, एकसल तो चलो बन गया, पर अभी, उस से डिवाइट होकि, दूसरा भी तो बनना चाहिए, otherwise, वो एकसल है, वो जब खतम हो जाता, तो वापस लाइफ है, वो खतम हो जाती, तो उसको continue रखने के लिए, चाहिए था, nucleic acid, जो कि अभी, chemical evolution में, बन गया, तो इसका मतलब भी, नुकलिक acid का जो formation हुआ, क्योंकि उसके लिए बनने, उसके लिए चाहिए, जो ingredients, यानि जो different micro molecules, वो बन गए पहले, तो बने micro molecules, तो specifically हम nucleic acid का formation है, वो देखते हैं, क्योंकि it is the most essential thing of the cell, अगर ये नहीं है, नुकलिक acid नहीं है, तो next generation कैसे आही नहीं सकती है, So, before formation of nucleic acid, there were a formation of nucleotides, so basically, क्योंकि purine and pyrimidine, nitrogen basis बन गए, ठीक है, micromolecules में, फिर phosphate भी था अलग से, फिर sugar molecules भी थे, ठीक है, अलग-अलग से, carbohydrates भी बन गए थे, अभी ये सब आपस में मिलके पहले, तो किसका formation हुआ, nucleotide का, फिर जाके बना nucleic acid, because as we all know, nucleic acid किस से बना है, different nucleotides है, तो nucleotide means, उसमें three चीज़े होती है, तीन चीज़े होती है, nitrogen base, sugar, plus phosphate, और अगर phosphate नहीं है, तो हम उसको बोलते है, nucleoside, जो कि आप genetics के chapters में, 5th and 6 में आप पढ़ जोगे हो, ठीक है, तो अभी वो, उसमें हम नहीं जाएंगे, genetics में ज्यादा, अभी हम evolution की बात कर रहे हैं, So, nucleotides having sugar, phosphate and nitrogen bases, तो अभी ये तीनों चीज़े मिलके पहले तो nucleotide बनी, फिर ये nucleotide आपस में जुड के उसने बनाया nucleic acid को, So, likewise, many nucleotides bind with each other and form a nucleic acid, ठीक है, तो इस सरा से nucleic acid है, वो बनना स्टार्ट हुआ, Next, last चीज़ है, जो की है, formation of nucleo proteins, तो अब nucleic acid बन गए, तो इस nucleic acid ने किसके साथ react किया, proteins के साथ react किया, और जिससी वज़े से बन गया nucleo proteins, तो अभी इसकी जरूरत क्या थी, तो जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, कि micro molecules बने, फिर वो आपस में जूड के उन्होंने बना दिया macromolecules, तो अभी ये macromolecules भी, जो भी stable थे, वो वैसे के वैसे ही रही, जो stable नहीं थे, वो भी और आगे bind करने के लिए, किसी के साथ react करने लगे, जैसे कि इस nucleic acid ने react किया, किस के साथ, protein के साथ, तो इसकी वज़े से कि अब एक और compound है, वो बन गया, जैसे हम बोलते है, nucleo proteins, clear, कुछ चीजे थी वो, वैसे के वैसे form में ही रहेगे, किसी के साथ, react नहीं किया, कुछ चो compounds molecules बने उसने, और भी आगे react करना, शुरू रखा, चालू रखा, ठीक है, तो इस तरह से nucleo proteins बने, so nucleic acid and proteins bind with each other and forms a nucleo proteins, so they are very important molecule to form a life or a cell, so this is the last thing, जो कि required थी cell के लिए, as nucleic acid बन गए, अब nucleo protein बनना जरूरी था, because it covers the major part of the cytoplasm, ठीक है, तो इस तरह से, क्या हो गया, कि nucleo proteins बने, फिर आया picture में cell का formation, जो कि अभी ये चीजे हम next lecture में study करेंगे, biological evolution में, सेल से, किस तरह से cell बना, अभी हमने आज के lecture में बात की, chemical evolution की, यानि, chemical जो molecules बने, वो किस तरह से शुरू हुए, और before the formation of cell, end तक कौन-कौन से molecules बने, ठीक है, तो जिसके आज हमने six step में बात की, in the last was, nucleo proteins, जो कि cytoplasm का major part है, वो cover करते हैं, तो अभी, cell के center, यानि, nucleus की चीज़े बन गई, फिर cytoplasm की चीज़े बन गई, different, different carbohydrates बन गई, proteins बन गई, lipids बन गई, it means, for every process of the cell, जैसे की, duplication, जो कि genetic material है, तो वो अपने आप करता है, then transcription, translation, इन सब चीजों के लिए, जरूरी जो molecules थे, वो सारे के सारे बन गई, it means, now the cell is completely ready to form a life, clear, so this is it about today's lecture, जिसमें हमने आज, chemical evolution के बारे में बात की, next lecture में हम आगे start करेंगे, किस तरह से cell का formation हुआ, and actual life है, वो start हुई, so it means the biological evolution, that we'll be see in the next lecture, this is it for today's lecture, thank you,